Welcome to the world of civil Guruji. मैं कॉर्पोरेट ट्रेनर ऋषिराज साहू आप लोगों का स्वागत करता हूं इस नई फ्रेश वीडियो पे। आज हम जानेंगे प्लास्टर के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं।
इस न्यू ईयर Civil Guruji आपके लिए लेकर आया है construction operating process COPS, but इस बार लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी जाइए, ऑफर सीमित समय के लिए है।
जैसे कि इंजीनियर्स आप देखे होंगे कि बहुत से जो घर होते हैं उसमें आउटर जो वॉल होती है, जो बाहर होते हैं, उसमें प्लास्टर नहीं हुआ रहता। तो ऐसा क्यों करते हैं वो, और जो इनर होता है उसे प्लास्टर कर लेते हैं और रहना स्टार्ट कर देते हैं, तो उनके क्या नुकसान है। तो जैसे जब वो प्लास्टर नहीं किए रहते आउटर वॉल पे, तो क्या होता है, जब बारिश होती है तो जो बारिश का पानी है वो आउटर वॉल पे पड़ता है और उससे वो पानी सीपेज होकर घर के अंदर चले जाता है। तो ध्यान रखिए, ये एक बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज है कि प्लास्टर नहीं करते इसलिए। और साथ ही साथ उसकी जो हमारी वॉल की स्ट्रेंथ है वो भी बहुत कम हो जाती है। तो आप समझ चुके हैं कि क्यों प्लास्टर करना इतना आवश्यक है हमारे वॉल पे। तो उसके आगे मैं बढ़ता हूँ। अगर कहीं हम देखें प्लास्टर करते कैसे हैं और उसके बारे में जानना चाहें कि प्लास्टर करने से पहले हमें किन किन बातों का ध्यान चाहिए, मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जो प्लास्टर है उसमें करने से पहले आप ध्यान रखेंगे कि जो हमारी ये ब्रिक वॉल है, इस ब्रिक वॉल पे पानी, ये इसमें नमी है कि नहीं है, इस ब्रिक वॉल पे नमी है कि नहीं। देखिए आप देख सकते हैं ये वॉल पूरी हुई सूखी हुई है। मैं पानी तब तक इसमें स्प्रेड करूंगा, तब तक इसमें छिड़काव करूंगा जब तक मैं अपने हाथ को यहाँ लगाता हूँ और मेरे हाथ पे पानी नहीं लगता, तब तक मैं इसमें वाटर स्प्रेड करूंगा। और सभी जितने भी एरियाज हैं उसमें सब प्रॉपर उतना ही पानी डालूंगा, क्योंकि कभी जहाँ कम पानी पड़ेगा वहाँ से वो वाटर एब्जॉर्ब कर लेगा ब्रिक, फिर जो हमारे प्लास्टर है उसमें अंडुलेशन हो जाएगा, जिससे वो कभी कहीं और स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, कहीं ज़्यादा हो जाएगी। तो आप ध्यान रखें कि पानी प्रॉपर स्प्रेड किया हुआ होना चाहिए, ठीक है। और आगे मैं बात करूं तो उसके बाद जब आप प्लास्टर में वाटर वाटर स्प्रेड कर लेंगे, उसके बाद आप इसमें करेंगे पनिंग। पनिंग क्या होता है आप इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। पनिंग होता है वाटर प्लस सीमेंट का एक घोल होता है, जिसे हम घोला जो बोलते हैं ना, घोला मारना, वो एक प्रोसेस होता है, उसे पनिंग कहते हैं। तो पनिंग में आप पनिंग करने से पहले भी वाटर मारेंगे, उसके बाद उसमें पनिंग करेंगे। पनिंग पूरी प्रॉपर सभी वॉलों में अच्छी तरीके से होनी चाहिए। उसके बाद हम बढ़ते हैं कि हमें जब उसमें पनिंग करने के बाद हमें जो वो हमारा मिक्स है, जो हमारा मोटार है, मसाला है, उस मसाले में हमें क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो जो मसाला है हमारा वो प्रॉपर रेशियो के हिसाब से मिक्स होना चाहिए। हम जो प्लास्टर यूज़ करते हैं उसमें हम प्लास्टर जो हमारी जैसे सीलिंग की प्लास्टर है वो हम छः एम एम की प्लास्टर यूज़ करते हैं। तो छः एम एम का प्लास्टर है तो उसमें हम रिच मिक्स यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी जो सीलिंग है उसमें हम ऊपर की ओर लगा रहे हैं और उसमें हम पतली लेयर लगा रहे हैं, तो उसमें जो स्ट्रेंथ देने के लिए, जो आ, मोटार की स्ट्रेंथ है वो देने के लिए हम उसमें रिच मिक्स यूज़ करते हैं। जो हमारा रिच मिक्स होता है वो वन थ्री से वन फोर्थ का होता है। और साथ ही साथ जब हम बारह और पंद्रह एम एम का प्लास्टर करते हैं उसमें हम वन फोर्थ से वन सिक्स तक का यूज़ करते हैं, क्योंकि उसमें हम जो भी प्लास्टर करेंगे इसमें तो वन फोर्थ और वन सिक्स में वो प्रॉपर अच्छी तरीके से स्ट्रेंथ लेके आएगा। और आगे मैं बात करूं जैसे कि क्वांटिटी की, जब हम प्लास्टर कर रहे हैं हमारा हमें पता है कि इसमें पंद्रह एम एम का प्लास्टर होना है, और जब उसके बाद हम इसमें इसकी जो निकाल लेते हैं, इसकी मोटार की क्वांटिटी निकालेंगे। जब मोटार की क्वांटिटी निकालने के बाद हम उसके जो रेशियो है उसके हिसाब से हमें सेंट और सीमेंट लगेगी। ये सब जानकारी हम आपको देते हैं कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स पे, जो है ऑफलाइन, जिसकी ब्रांचेस है भोपाल, लखनऊ, दिल्ली और Nagpur. अगर कहीं आप हमारे साथ आके जुड़ते हैं और आप सीखते हैं कि कैसे आप कितने भी क्वांटिटी, जितने भी बिल्डिंग्स है उसके एस्टिमेशन, पूरे मटेरियल की क्वांटिटी, साथ ही साथ स्टील की क्वांटिटी और और भी जो सर्वेइंग, जितने रोड वर्क्स हैं उसके पूरी नॉलेज, पूरी ट्रेनिंग आपको मिलती है। तो आप आइए हमारे लखनऊ ब्रांच में। अगर कहीं आप आते हैं ग्यारह और बारह तारीख को तो आपको मिलता है एक फ्री ट्रेनिंग कोर्स, और साथ ही साथ आपकी होती है इसमें करियर काउंसलिंग। तो आप ज़रूर आइए हमारे लखनऊ ब्रांच पे। साथ ही साथ अभी तुरंत कॉल करें nine triple one double zero one two three four पे और बताएं कि आप ग्यारह और बारह तारीख को लखनऊ आ रहे हैं, ठीक है। और आगे जैसे मैं बताऊं प्लास्टर के, जब आप इस प्लास्टर पे रेशियो जो यूज़ कर रहे हैं, जैसे मान लो मैं ये आउटर वॉल है, आउटर वॉल पे हमेशा फिफ्टीन एम एम का प्लास्टर होता है और जो इनर वॉल है उसमें बारह एम का प्लास्टर होता है। ये क्यों होता है इस बारे में आपको बताऊंगा। क्या होता है, जब हमारा मिस्त्री ब्रिक वर्क करता है वो अंदर की ओर से ब्रिक वर्क स्टार्ट करता है, जिसके कारण अंदर की ओर स्मूथ सरफेस होती है और बाहर की ओर रफ सरफेस, रफ सरफेस। इसलिए हम जब भी प्लास्टर करते हैं, जो तो रफ सरफेस होती है उसमें ज़्यादा क्वांटिटी में, अमाउंट में मिक्स लगता है, जो, जो मोटार लगती है वो ज़्यादा अमाउंट में लगती है। इसलिए जब भी आप आ, प्लास्टर करें, जो हमारी स्मूथ सरफेस होगी उसमें बारह एम एम का प्लास्टर करें और जो रफ सरफेस होगी उसमें पंद्रह एम एम का प्लास्टर करें। और अगर कहीं आप क्वांटिटी नहीं निकाल पा रहे हैं, एस्टिमेशन नहीं कर पा रहे हैं घर का, तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, व्यक्ति अपने बाहर की चुनौतियों से नहीं हारता, वो अपने अंदर की कमजोरियों से हारता है। तो अगर आपके अंदर कमजोरी है और आप उसे सुधारना चाहते हैं तो हम आपकी करेंगे मदद। आप आइए, आप ज्वाइन करें हमारे ऑफलाइन ट्रेनिंग कोर्स को और अपनी कमजोरियों को दूर करें। तो साथ ही साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। Thank you. अगर करना है कुछ खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात सिविल गुरु के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।